यार तुम्हें कभी मोत चुके गई है भाई मेरे साथ ऐसा हो गया मैं एक मूवी देखके आया हूंगी डबल एक्सल नाम की और भाई उसे देखके मुझे ऐसा लग रहा है मैं जिन्दा बच कैसे गया भाई जहर पीने के बराबर मूवी है ये अगर तुम्हारा भी प्लान बन रहता ने इस मूवी को देखने के लिए तो तुम ऐसा समझे लो भगवान ने मुझे तुम्हारी उरे बेजा है भाई भूल आजा देखकर इस मूवी को मैं तुम्हें बता रहा हूं इतनी घटिया picture है मेरे पात बाई शब्द नहीं है चलो तुम्हें डिटेल में बताता हूं यार वैसे तो इस मुवी में एक सोशल मैसेज देने की कोशिश करी है कि जो ओवरवेट लोग होते हैं उन्हें जो है सोशली इतना ज्यादा इक्वैलिटी का मोका नहीं मिलता मतलब लोग उन्हें गलत नजरों से देखते हैं लेकिन यार मेरे ख्याल से जो मुवी बनाई गई है वो अमेरिका को ध्यान में रखते वे बनाई गई है इंडिया में तो ऐसा कल्चर मुझे जादा दिखाई देता नहीं यार मुझे तो न कुरेशी का चैरेक्टर है वो मेरट की रहने वाली लड़की को दिखाया गया है और वहर बात में हम बोल रही है मुझे यह समझ नहीं कि मेरट के लोग कहा हम बोलते हैं इन्होंने पता निक्या स्टडी कर लिया यार मेरट में मेरी तो दो बवाजी है उनके परिवार में कोई हम नहीं कहके बोल रहा है सब मैं ही कहके बोलते हैं तो बाई इनकी जो स्टडी है वो बस ऐसी है मतलब कोई भी यूपी का कहीं भी इलाके का हो उससे कोई ले ना देना नहीं है बस हमें पता है कि हम बोलते हैं वापे तो बाई हम वोई बोल देंगे और ऐसी एक नहीं बाई कई सारी बाते हैं तो कुल मिला क्यार मुवी जो है ना मतलब स्टडी तो उसमें करीनी और स्क्रिप्ट वगेरा बहुत जादा कमजोर है स्टोरी निहाइती जादा घटिया है क्यार बात करें इसमें एक्टिंग की तो सोनाक्षी सिना और ये जो हुमा कुरेशी है दोनों की एक्टिंग महा घटिया है मैं तुम्हें सही बताऊं तो हुमा कुरेशी तो फिर भी बहुत अच्छी एक्ट्रेस है पता नहीं इस मूवी में उन्होंने भी घटिया ही काम करें और सोनाक्षी सिना तो खेर है ही गटिया एक्ट्रेस यार मैं और बात नहीं कर पाऊंगा चलो यार मुझे चक्कर आ रहे हैं भाई सोरी मिलते हैं नेक्स वीडियो में